नमस्कार बच्चों, welcome to education therapy. मैं हूं अखिलेश। आज मैं आप लोगों को उत्तर प्रदेश बोर्ड कक्षा नौ विषय विज्ञान में पाठ चार के अभ्यास प्रश्नों को हल कराऊंगा। पाठ चार जिसका नाम है परमाणु की संरचना या स्ट्रक्चर ऑफ एटम। तो इस पाठ के अभ्यास प्रश्नों को हल करना शुरू करते हैं। देखिए, पृष्ठ संख्या तिरपन यानी पेज नंबर 53 पे जो भी प्रश्न है पहले उन प्रश्नों को हल करते हैं। तो उसका जो पहला प्रश्न है देखिए क्या कह रहा है, केनाल किरणें क्या हैं। इसका उत्तर देखते हैं। केनाल किरणें जब विसर्जन नलिका में बहुत कम दाब पर छिद्र युक्त कैथोड लेकर विद्युत विसर्जन किया जाता है तो छिद्र युक्त कैथोड से एक प्रकार की किरणें निकलती हैं जिनकी दिशा कैथोड रे देखिए जिनकी दिशा कैथोड किरणों के विपरीत होती है। ये किरणें धनावेशित कणों से मिलकर बनी होती हैं जिन्हें प्रोटॉन कहते हैं। इनका द्रव्यमान हाइड्रोजन के एक परमाणु के द्रव्यमान के बराबर पाया गया। ठीक है, यानी जो प्रोटॉन का पता चला ये कैनाल रे के इस्तेमाल से ही पता चला। ठीक है, यहाँ पे हमको याद करने लायक जो बात है वो ये है कि जो प्रोटॉन का द्रव्यमान होता है वो हाइड्रोजन के एक परमाणु के द्रव्यमान के बराबर होता है। ठीक है, ये चीज़ हम याद कर लेंगे। क्या चीज़ यूज हुई थी? कैथोड किरणें। ठीक है, कैथोड किरणें कहा जाता है इनको। तो ये था इस प्रश्न का उत्तर। अब अगले पे आते हैं, प्रश्न नंबर दो। देखिए प्रश्न नंबर दो क्या कह रहा है, यदि किसी परमाणु में एक इलेक्ट्रॉन तथा एक प्रोटॉन है तो उसमें कोई आवेश होगा या नहीं होगा। तो जब हम पाठ पढ़ रहे थे उसमें हमने पढ़ा था कि न्यूक्लियस यानी जो केंद्र हो, होता है परमाणु का, वहाँ पे प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाए जाते हैं और जो बाहरी कक्षा होती है इन इस न्यूक्लियस के ऐसे ऐसे वहाँ पे इलेक्ट्रॉन पाया जाता है। ठीक है, तो प्रोटॉन की संख्या क्या कह रहा है, एक है और इलेक्ट्रॉन की संख्या एक है, यानी इस परमाणु में प्रोटॉन की संख्या एक है, इलेक्ट्रॉन की संख्या एक है, तो इस परमाणु पे कोई आवेश नहीं होगा। चलिए इसका उत्तर देखते हैं, इसमें क्या है, यदि किसी परमाणु में एक इलेक्ट्रॉन तथा एक प्रोटॉन होगा तो उस पर कोई आवेश नहीं होगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन पर उपस्थित ऋण आवेश और प्रोटॉन पर उपस्थित धन आवेश आपस में मिलकर उसको उदासीन बना देंगे, यानी माइनस इलेक्ट्रॉन मतलब माइनस हो गया चार्ज और प्रोटॉन मतलब हो गया प्लस चार्ज। तो एक माइनस और एक प्लस आपस में मिलके क्या हो जाए, नील हो जाएंगे, यानी उदासीन हो जाएंगे। ठीक है, तो क्या बचेगा, कोई चार्ज नहीं बचेगा।
अगला देखते हैं। अब पृष्ठ संख्या 56 यानी पृष्ठ संख्या जो छप्पन है उस पे जो प्रश्न है उसको देखते हैं। तो इस पेज का पहला प्रश्न, परमाणु उदासीन है, इस तथ्य को टॉमसन के मॉडल के आधार पर स्पष्ट कीजिए। यानी जो एटम है वो न्यूट्रल है, ये हमको साबित करना है किससे, जो टॉमसन का मॉडल है परमाणु मॉडल उसके आधार पर। चलिए इसका उत्तर देखते हैं। टॉमसन के परमाणु, ये परमाणु लिख गया है परमाणु मॉडल, ठीक है। टॉमसन के परमाणु मॉडल के अनुसार परमाणु का, अ, परमाणु धन आवेशित गोले का बना होता है। अब उन्होंने क्या बताया था, बताया था कि, कि जो परमाणु है वो एक धन आवेशित गोले का बना हुआ है, यानी ये पूरा गोला धन आवेशित है। इसमें इलेक्ट्रॉन जो है वो बीच में ऐसे कहीं कहीं धंसे हैं, ठीक है। आपने तरबूज खाया होगा, एकदम तरबूज के जैसा, जैसा कटने के बाद तरबूज दिखता है या वो तो हमको पता चलता है कि उसमें बीज धंसे होते हैं, यानी जो तरबूज होता है पूरा एक, उसी के जैसा इन्होंने अपना परमाणु मॉडल बताया था। तो और इलेक्ट्रॉन इसमें फंसे होते हैं यानी धंसे होते हैं, क्योंकि धनात्मक आवेश तथा इलेक्ट्रॉन पर उपस्थित ऋणात्मक आवेश परिमाण में समान होते हैं, अतः परमाणु उदासीन होता है। यानी इन्होंने जो परमाणु के उदासीनता का जो तथ्य बताया था वो यही था कि धनावेशित, अ, परमाणु होता है और उसमें जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो बीच में धंसे होते हैं, लगे होते हैं, फंसे होते हैं, लेकिन उनका जो परिमाण होता है वो समान होता है, जितना इलेक्ट्रॉन होगा उतना ही प्रोटॉन होगा, ठीक है। इनका यही कहना था और यही कारण है कि परमाणु उदासीन होता है, ठीक है। ये टॉमसन का मॉडल था। चलिए अगला देखते हैं, प्रश्न नंबर दो। रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल के अनुसार परमाणु के नाभिक में कौन सा अवपरमाणुक कण विद्यमान है। अब रदरफोर्ड जी ने जो परमाणु मॉडल दिया था उसके हिसाब से देखें तो इसका उत्तर देखते हैं। रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल के अनुसार परमाणु के नाभिक में धनावेशित कण प्रोटॉन विद्यमान था, ठीक है। प्रश्न नंबर तीन, तीन कक्षाओं वाले बोर के परमाणु मॉडल का चित्र बनाइए। तो जो बोर ने मॉडल दिया था उसको बनाने के लिए कहा जा रहा है। चलिए इसका उत्तर देखते हैं। तो यहाँ पे हमने चार कक्षाएं पढ़ी थी, के एल एम एन, ठीक है। तो यहाँ पे तीन कक्षा कह रहा तो एन को हम छोड़ सकते हैं, ठीक है। हमको के एल एम ये इतना दर्शाना है। तो देखिए जो कक्षाएं बनती हैं वो ऐसे बनती हैं किसी भी परमाणु की, ठीक है। ये केंद्रक है हमारा, ये हमारा पहली कक्षा है के, ये दूसरी है के, ये एल है और फिर सबसे आखिरी में हमारा एम है, ठीक है।
कक्षा के में जो एन की वैल्यू है वो वन के बराबर होती है, कक्षा एल के लिए एन की वैल्यू दो के बराबर होती है और कक्षा एम की एम में एन की वैल्यू तीन के बराबर होती है। ठीक है, यहाँ पे किस कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे उसको कैलकुलेट करने के लिए एक फार्मूला है two N square, two N square. हमको पता करना है कि के में कितने इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं, तो के एन बराबर वन है होता है के के लिए, तो यहाँ पे रख देंगे दो और एन की जगह पे वन, वन का स्क्वायर, तो दो गुणे वन का स्क्वायर बराबर दो, यानी जो के वाला सेल होगा, यानी ये सबसे अंदर वाला ये वाला सेल होगा, यहाँ पे हम सिर्फ दो इलेक्ट्रॉनों को ही रख सकते हैं या दो इलेक्ट्रॉन ही यहाँ पे रह सकते हैं। ठीक है, ऐसे ही अगर कहा जाए कि यहाँ पे एल के लिए, तो एल के लिए अगर हम निकालेंगे एल कक्षा के लिए, तो एल में एन बराबर होता है कितना, दो, तो यहाँ फार्मूले में रखेंगे दो गुणे एन बराबर दो रखेंगे, दो की घात दो, इसको हल करेंगे तो दो, ये हो जाएगा दो गुणे चार बराबर आठ आ जाएगा हमारा। ठीक है, यानी जो एल वाली कक्षा होगी उसमें हम आठ इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं। तो इस तरह से हम एम और एन का भी निकाल सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न। क्या अल्फा किरणों का प्रकीर्णन प्रयोग सोने के अतिरिक्त दूसरी धातु की पन्नी से संभव होगा? चलिए इसका उत्तर देखते हैं। अल्फा किरणों के प्रकीर्णन प्रयोग में सोने की पन्नी को इसलिए चुना गया क्योंकि सोने की जो परत है वो बहुत पतली अवस्था में प्राप्त हो सकती है अथवा हजार परमाणुओं की मोटाई के बराबर परत हम प्राप्त कर सकते हैं। यदि दूसरी भारी धातु को लें तो हम इतनी पतली परत वाली पन्नी प्राप्त नहीं कर सकते, अतः अल्फा किरणों का प्रकीर्णन तो इससे भी संभव होगा परंतु परिणाम इतने स्पष्ट नहीं होंगे। इसलिए सोने का इस्तेमाल हमने या सोने का इस्तेमाल किया गया इस प्रयोग में। ठीक है, क्योंकि आपको पता होगा कि सोना हम उसको ठोक पीट कर बहुत पतली चादर में हम तब्दील कर सकते हैं, बना सकते हैं, इसीलिए सोने का उपयोग किया जाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अब पृष्ठ संख्या छप्पन पे ही और प्रश्न है, उसको भी देखेंगे। पृष्ठ संख्या अभी हमने ऊपर भी देखा, तो वन साइड में वो प्रश्न थे और जो पेज नंबर 56 है उसकी दूसरी साइड में, यानी जो हाफ सेक्शन है, हाफ सेक्शन में फिर से वन टू प्रश्न है, तो इसको देखते हैं।
देखिए, परमाणु के तीन अवपरमाणु कणों के नाम लिखिए। तो परमाणु के तीन कण कौन से हैं प्रमुख? प्रमुख या तीन ही कण होते हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। ठीक है, इलेक्ट्रॉन पे माइनस चार्ज होता है, प्रोटॉन पे प्लस, और ये न्यूट्रॉन पे कोई आवेश नहीं होता, ये उदासीन होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर दो, हीलियम परमाणु, ये हीलियम है, ठीक है, ये हीलियम परमाणु का परमाणु द्रव्यमान चार यू है तथा उसके नाभिक में दो प्रोटॉन होते हैं, इसमें कितने न्यूट्रॉन होंगे? देखिए, ये हीलियम है, चार यू इसका द्रव्यमान है और इलेक्ट्रॉनों की संख्या भी दी है क्या, आ, उसके नाभिक में दो प्रोटॉन है। अब प्रोटॉनों की संख्या कितनी है? दो। तो जो द्रव्यमान होता है वो क्या होता है? प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन। ठीक है, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन होता है। हमको टोटल मास द्रव्यमान दिया है फोर यू, यू लिखिए या न लिखिए, द्रव्यमान हमको पूरा दिया है फोर। ठीक है, प्रोटॉन की संख्या कितनी दी है? दो। न्यूट्रॉन निकालना है हमको, तो यहाँ पे प्लस एन रखेंगे और दो को इस तरफ ले आएंगे, तो चार माइनस दो हो जाएगा बराबर एन, तो हमारा दो हो जाएगा एन, यानी न्यूट्रॉन की संख्या कितनी आएगी? दो। तो वही चीज़ यहाँ पे हल किया हुआ है, न्यूट्रॉन संख्या बराबर परमाणु द्रव्यमान माइनस प्रोटॉन की संख्या, तो चार माइनस दो बराबर दो आ गया हमारा यहाँ पे उत्तर, यानी दो न्यूट्रॉन उसके अंदर होंगे हीलियम परमाणु में। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, पृष्ठ संख्या सत्तावन पे जो प्रश्न है उनको देखते हैं। प्रश्न क्या है? कार्बन और सोडियम के परमाणुओं के लिए इलेक्ट्रॉन वितरण लिखिए। इसका उत्तर देखते हैं। कार्बन का परमाणु क्रमांक छः होता है, सोडियम का ग्यारह होता है। तो इसके लिए परमाणु वितरण जो पहला सेल होता है यानी पहला कक्ष के होता है तो उसमें दो इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं, तो कार्बन और सोडियम के पहले कक्ष में दो दो इलेक्ट्रॉन होंगे। इसके बाद कितने इलेक्ट्रॉन बचे? तो जब छः में से दो निकल गया तो यहाँ पे बचा कितना? चार। तो एल वाला जो कक्षा होता है इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आठ इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं, तो इसके पास चार ही इलेक्ट्रॉन है, तो ये पूरा इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आके समा जाएगा, ठीक है, एल वाली कक्षा में। लेकिन वहीं सोडियम की बात करें तो ग्यारह में से दो इलेक्ट्रॉन तो यहाँ आ गए, तो यहाँ पे कितना बचा? नौ, यहाँ पे नौ बचा। तो नौ में से आठ ही इलेक्ट्रॉन हम यहाँ पे रख सकते हैं, तो नौ में से आठ इलेक्ट्रॉन तो यहाँ आ गए, बचा कितना फिर? उसके बाद बचा यहाँ पे एक, तो ये जो एक इलेक्ट्रॉन बचा ये चला जाएगा एम वाले सेल में, ठीक है, तो ये यहाँ आ गया। तो ये हमारा हो गया इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा पूरा डिटेल में, ठीक है। तो अभी इस प्रश्नों को हल कर लेते हैं, फिर एक डिटेल वीडियो में पूरा विस्तार से समझा दूंगा। तो इस तरह से इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनाया जाता है। चलिए आगे देखते हैं।
अगला प्रश्न, अगर किसी परमाणु का के और एल कोष भरा है तो उस परमाणु में इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होगी? अब इसमें कह रहा है अगर के वाला सेल भरा हो और एल वाला सेल भरा हो, ठीक है, तो के वाले सेल में हम मैक्सिमम अधिक से अधिक कितने इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं, तो उसके लिए हमारा फार्मूला है टू एन की पावर टू। तो इस के के लिए एन की वैल्यू वन होती है, तो ये इसमें हम मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं अगर एन बराबर वन रखेंगे। एल के लिए अगर करेंगे तो एल बराबर हमारा होता है एन, एल के लिए हमारी एन की वैल्यू जो होती है वो टू होती है, तो यहाँ इसको सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा आठ, ठीक है, यानी एल में हम एल वाली कक्षा में मैक्सिमम आठ इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं, ठीक है, तो आठ दो दस इलेक्ट्रॉन होंगे यहाँ पे, ठीक है, टोटल दस इलेक्ट्रॉन होंगे। वही चीज़ देखिए, के कक्षा में पहले दो इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं और एल में हम आठ इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं, तो टोटल मिला के कितने हो जाएंगे, टोटल मिला के हो जाएंगे हमारे दस इलेक्ट्रॉन, यानी उसमें दस इलेक्ट्रॉन होंगे। अगला देखते हैं पृष्ठ संख्या अट्ठावन पे जो प्रश्न है उनको देखते हैं। क्लोरीन, सल्फर और मैग्नीशियम की परमाणु संख्या से आप इनकी संयोजकता कैसे प्राप्त करेंगे? अब देखिए संयोजकता कैसे निकालते हैं, ठीक है, संयोजकता निकालने का दो तरीका है। एक तो उसके आखिरी, सबसे आखिरी कक्षा में जितने इलेक्ट्रॉन उपलब्ध हैं वो उस परमाणु की संयोजकता होती है, ठीक है। लेकिन अगर उसमें जो परमाणु हैं वो चार से अधिक हैं, आखिरी ऑर्बिट में चार से अधिक परमाणु अगर हैं, यानी पाँच छः सात अगर हैं, तो हम क्या करेंगे, हम आठ में से उतने इलेक्ट्रॉन, उतने परमाणुओं को घटा देंगे और जो संख्या आएगी वो उसकी परमाणुकता कही जाएगी, संयोजकता कही जाएगी, ठीक है। चलिए जो प्रश्न है उसको हल करते हैं, अभी समझ में आ जाएगा। पहला आते हैं क्लोरीन पे। क्लोरीन का परमाणु संख्या होता है सत्रह। इसका हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो पहले सेल में यानी के में दो आएगा, एल में आठ आएगा, बाकी कितना बचा सात, तो सात आ गया आखिरी वाले सेल में यानी एम में। अब इसका बाह्यतम कोश को पूर्ण करने वाले, अब देखिए इसमें मैंने क्या कहा, अगर आखिरी सेल में पाँच से ज़्यादा, चार से ज़्यादा है तो यहाँ पे सात है, तो सात इलेक्ट्रॉन को आखिरी कक्षा में से निकालने में, यानी एक एक करके अगर हम इसके सातों इलेक्ट्रॉन को निकालें तो हमको ऊर्जा ज़्यादा देनी पड़ेगी, ज़्यादा खर्च करनी पड़ेगी। उसके बजाय अगर ये एक इलेक्ट्रॉन प्राप्त कर ले तो क्या होगा, एक ही बार ऊर्जा खर्च करनी पड़ेगी, ठीक है, और इलेक्ट्रॉन इसको मिल जाएगा तो इसका बाह्य कोश एकदम आठ पूरा हो जाएगा, ठीक है।
तो इसलिए हम क्या करेंगे, आठ माइनस सात कर देते हैं, आता है एक, और यही एक हमारा हो जाता है इसका संयोजकता। तो एक इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता होती है इसे, इसलिए इसकी संयोजकता एक है। वहीं हम सल्फर की बात करें तो सल्फर का परमाणु क्रमांक होता है सोलह। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनाएंगे तो दो, आठ और छः बनेगा, ठीक है। क्योंकि इसके बाह्यतम कोश में छः इलेक्ट्रॉन उपस्थित हैं तो इसे पूर्ण रूप से भरने के लिए दो इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता होगी, ठीक है, क्योंकि छः इलेक्ट्रॉन पहले से हैं उसके पास, अगर इसको दो और मिल जाए तो ये आठ पूरा हो जाएगा, ठीक है। आठ इलेक्ट्रॉन की संख्या इसके ऑर्बिट में पूरी हो जाएगी, यानी दो इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो इसको दो इलेक्ट्रॉन और मिल जाए तो ये अपना जो आखिरी कोश है वो भर लेगा। तो इसलिए इसकी संयोजकता दो होगी, यानी इसको अपने आप को किसी भी परमाणु को जो आखिरी ऑर्बिट है उसका, उस ऑर्बिट को पूरी तरह से भरने के लिए कितने इलेक्ट्रॉनों की आवश्यकता है, या कह सकते हैं कि वो कितने और इलेक्ट्रॉनों से जुड़ सकता है या जुड़े। संयोजकता का मतलब है कि कोई भी परमाणु किसी दूसरे आ, किसी भी परमाणु के इलेक्ट्रॉन किसी दूसरे परमाणु के कितने इलेक्ट्रॉनों के साथ जुड़ सकते हैं, वही उसकी संयोजकता है, ठीक है। चलिए अब मैग्नीशियम पे आते हैं। मैग्नीशियम परमाणु क्रमांक बारह है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनाएंगे तो दो, आठ और दो, क्योंकि आठ दो दस और दो बारह, तो आखिरी सेल में इसके दो इलेक्ट्रॉन आएंगे। अब क्योंकि इसके बाह्यतम कोश में दो इलेक्ट्रॉन हैं तो इसकी संयोजकता दो होगी, ठीक है। क्या कहा था मैंने कि अगर चार से कम संयोजकता है, चार को लेके इंक्लूडिंग फोर, ठीक है, इंक्लूडिंग चार के बराबर या चार से कम इलेक्ट्रॉन अगर बाहरी कक्षा में है, ठीक है, वो संयोजकता नहीं, चार या चार से कम, चार को लेके एक दो तीन चार, अगर इनमें से कोई नंबर उसके बाहरी आखिरी कोश में है परमाणु के, तो यही संख्या उसकी क्या हो जाएगी, संयोजकता, ठीक है। तो यहाँ पे अब दो ही इलेक्ट्रॉन है इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में, तो ये हो जाएगा इसकी संयोजकता जो होगी वो दो हो जाएगी। चलिए अगला देखते हैं, पेज नंबर 59 यानी पृष्ठ संख्या उनसठ पे जो प्रश्न है उसको देखते हैं। पहला प्रश्न देखिए, यदि किसी परमाणु में इलेक्ट्रॉनों की संख्या आठ है और प्रोटॉनों की संख्या भी आठ है, तब पहला क्या पूछ रहा है, परमाणु की परमाणु संख्या क्या है, और दूसरा प्रश्न है परमाणु का क्या आवेश है। तो अब जब हमको पता है इलेक्ट्रॉन की संख्या और प्रोटॉन की संख्या समान है तो जाहिर सी बात है ये क्या हो जाएगा, न्यूट्रल या उदासीन कह सकते हैं, ठीक है, उदासीन हो जाएगा।
अब रही बात ए वाले की, यानी परमाणु की परमाणु संख्या क्या होगी। इसकी परमाणु संख्या अगर निकालें तो जो पहले हम पता करेंगे क्या, इलेक्ट्रॉन। हमें किसी भी परमाणु की अगर सॉरी, यहाँ पे परमाणु संख्या निकालनी है, यानी क्या कहेंगे, एटॉमिक नंबर, ठीक है, यहाँ पे एटॉमिक नंबर निकालनी है। तो एटॉमिक नंबर का मतलब होता है उस परमाणु में जितने प्रोटॉन उपलब्ध हैं वही उस परमाणु की जो होगा परमाणु संख्या होगा, यानी एटॉमिक नंबर होगा। तो आठ इलेक्ट्रॉन उपलब्ध हैं यहाँ पे, ठीक है, आठ इलेक्ट्रॉन, आठ प्रोटॉन है, सॉरी आठ प्रोटॉन है। तो इस जो परमाणु है इसका जो एटॉमिक नंबर होगा यानी परमाणु संख्या होगा वो क्या हो जाएगा, आठ। चलिए उत्तर देखिए, उत्तर में वही चीज़ है, परमाणु संख्या बराबर होता है प्रोटॉनों की संख्या, तो ये हो जाएगा हमारा आठ। और प्रोटॉन की संख्या आठ है तो आठ धन आवेश है, इलेक्ट्रॉन की संख्या आठ है तो आठ ऋण आवेश हैं, तो सारा मिलके क्या हो जाएगा, जीरो, तो ये इसलिए उदासीन हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, पाठ्य पुस्तिका की सारणी चार एक जो बुक में सारणी दी गई है की सहायता से ऑक्सीजन और सल्फर परमाणु की द्रव्यमान संख्या ज्ञात कीजिए। यानी ऑक्सीजन और सल्फर जो है उनके परमाणु की द्रव्यमान संख्या यानी एटॉमिक मास निकालना है। तो एटॉमिक मास के लिए हमको क्या क्या चाहिए, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, प्रोटॉन की संख्या हो हमारे पास और न्यूट्रॉन की संख्या, तो हम एटॉमिक मास निकाल लेंगे। तो ऑक्सीजन का देखते हैं, ऑक्सीजन का द्रव्यमान संख्या प्रोटॉन की संख्या प्लस न्यूट्रॉन की संख्या, तो प्रोटॉन की संख्या आठ होती है, न्यूट्रॉन की भी आठ होती है, इसलिए ऑक्सीजन का जो द्रव्यमान होता है वो सोलह यू होता है। उसके बाद सल्फर का देखेंगे तो सल्फर का परमाणु संख्या प्रोटॉन की संख्या प्लस न्यूट्रॉन की संख्या, तो सल्फर का प्रोटॉन की संख्या सोलह, न्यूट्रॉन भी सोलह होते हैं, तो ये हो जाता है बत्तीस यू, ठीक, थर्टी टू यूनिफाइड मास। अगला प्रश्न देखेंगे, पेज नंबर सिक्सटी यानी पृष्ठ संख्या साठ पे जो भी प्रश्न है उनको देखेंगे। चिन्ह एच डी टी के लिए प्रत्येक में पाए जाने वाले तीनों अपारमाणुक, अवपरमाणुक कणों को सारणीबद्ध कीजिए। यानी H D T, H D T का मतलब होता है हाइड्रोजन, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम। हाइड्रोजन को हम यहाँ प्रोटियम भी कहते हैं, पी से भी कभी-कभी दर्शित करते हैं, ठीक है, प्रोटियम, ड्यूटेरियम, ट्राइटियम। अब इसमें बताना है कि इन तीनों में किसमें कितने इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और कितने न्यूट्रॉन पाए जाते हैं। तो जो हाइड्रोजन होता है यही एक ऐसा एटम है जिसमें न्यूट्रॉन नहीं पाया जाता। इसमें आपको एक इलेक्ट्रॉन और एक प्रोटॉन मिलेगा, लेकिन न्यूट्रॉन नहीं मिलेंगे, ठीक है, न्यूट्रॉन नहीं मिलेगा। वहीं ड्यूटेरियम की बात करें तो इसमें एक इलेक्ट्रॉन, एक प्रोटॉन और एक न्यूट्रॉन मिलेगा। ट्राइटियम की बात करें तो एक प्रोटॉन, एक इलेक्ट्रॉन, एक प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन मिलेंगे, ठीक है। यानी बाकी सब में तो इसका जो ट्राइटियम है इसका द्रव्यमान भारी है, ठीक है, ज़्यादा है। चलिए आगे देखते हैं। समस्थानिक समभारिक कि किसी एक युग्म का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखिए। अब देखिए यहाँ पे हमको समस्थानिक को बताना है और समभारिक बताना है। देखिए समस्थानिक और समभारिक को समझ लीजिए ऐसे नाम से। समस्थानिक, समस्थानिक मतलब समान स्थान। तो चार्ट में जिसका समान स्थान होगा यानी एक ही स्थान पे बैठे होंगे तो इसका मतलब उनका सीक्वेंस जो है, उनका जो सीक्वेंस नंबर है वो समान होगा, ठीक है। यानी कोई भी, जैसे होता है ना कि क्लास में फर्स्ट सेकंड थर्ड, अब मान लीजिए फर्स्ट पे समान नंबर पाके, सेम नंबर पाके दो लड़के आ रहे हैं फर्स्ट पे, तो यानी उन वो समस्थानिक हैं, उन क्या उन, क्योंकि उनके नंबर बराबर हैं इसलिए वो समस्थानिक है, ठीक है। तो ऐसे ही पीरियाडिक टेबल में जो पीरियाडिक टेबल होता है हमारा, उसमें अगर एक ही स्थान पे, एक ही क्रम संख्या पे दो तरह की चीज़ें पाई जाती हैं तो उन्हें हम समस्थानिक कहते हैं। जैसे कार्बन के समस्थानिक, यानी अब यहाँ कार्बन क्या है, कार्बन तो वही है, इसका एटॉमिक नंबर सेम है, लेकिन जो द्रव्यमान है वो अलग हो जाता है, ठीक है। यानी समस्थानिक में हम कह सकते हैं कि एटॉमिक नंबर सेम होगा लेकिन एटॉमिक मास अलग होगा, यानी परमाणु संख्या समान होगी, परमाणु द्रव्यमान अलग होगा। वहीं समभारिक में इनका भार, भार से मतलब द्रव्यमान समान होगा लेकिन परमाणु क्रमांक अलग होंगे। चलिए इसका उत्तर देखते हैं। कार्बन के समस्थानिक, तो कार्बन का एक परमाणु है हमारा कार्बन 12 और एक है हमारा कार्बन 14, ठीक है। तो कार्बन 12 का देखेंगे तो कार्बन 12 का जो हमारा इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आएगा वो आएगा दो और चार, ठीक है। देखिए प्रोटॉन की संख्या आठ है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या छः है। अब न्यूट्रॉन की संख्या निकालेंगे तो बारह माइनस छः बराबर छः, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इसका हो जाएगा कितना हमारा, फिर दो और चार, यानी अब छः है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास तो दो और चार मिलके छः ही बनेगा, ठीक है। अब वहीं अगर हम बात करें, तुलना करें इससे कार्बन चौदह से, तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या इसमें छः है, न्यूट्रॉन की संख्या चौदह माइनस छः यानी आठ। अब यहाँ देखिए न्यूट्रॉन की संख्या यहाँ पे कितनी आ रही थे, आ रही थी, देखिए यहाँ पे न्यूट्रॉन की संख्या आ रही थी छः, वहीं यहाँ पे न्यूट्रॉन की संख्या आ रही है आठ। बाकी प्रोटॉन की संख्या वही है, सेम है। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भी आप देखेंगे तो सेम है, दो और चार, ठीक है। तो ये तुलनात्मक है।
और ये तुलनात्मक आपने जो देखा ये था समस्थानिक, क्योंकि यहाँ प्रोटॉनों की संख्या जहाँ समान है वो हो गए हमारे समस्थानिक, यानी उससे क्या होगा, इलेक्ट्रॉनिक नंबर सेम हो जाएंगे। न्यूट्रॉन की संख्या जैसे ही बदली तो दोनों का भार बदल जाएगा, क्योंकि प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन यही होता है द्रव्यमान। अब आते हैं समभारिक। समभारिक के लिए हमने एक लिया है आर्गन। तो यहाँ पे आ, एक आ, आर्गन और कैल्शियम, तो आर्गन है जिसका एटॉमिक नंबर 18 है और कैल्शियम है जिसका एटॉमिक नंबर 20 है। अब देखिए यहाँ जो नीचे लिखा होता है ना, ये एटॉमिक नंबर दर्शाता है और जो ऊपर लिखा होता है वो दर्शाता है एटॉमिक मास यानी द्रव्यमान, परमाणु द्रव्यमान। अब आर्गन की बात करें तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या 18, प्रोटॉन 18 और न्यूट्रॉन द्रव्यमान माइनस प्रोटॉन, तो ये 22 हो गए। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनेगा क्या, 2 8 8 4। वहीं कैल्शियम की बात करें तो देखिए कैल्शियम 20, तो इलेक्ट्रॉन की संख्या 20, प्रोटॉन की संख्या 20, न्यूट्रॉन की संख्या 40 माइनस बीस यानी 20। अब इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनेगा हमारा 2 8 8 2। अब देखिए यहाँ पे इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भिन्न है, अलग-अलग है दोनों, ठीक है। और यहाँ पे आपकी न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न है, फिर भी जो इनका जो एटॉमिक मास है वो सेम है और एटॉमिक नंबर अलग है, ठीक है। तो ये अंतर होता है समभारिक और समस्थानिक में। चलिए अब आते हैं जो आपके पृष्ठ संख्या यानी पेज नंबर 61 से 63 पे हैं, जितने भी प्रश्न हैं उनको हल करना हम शुरू करते हैं, यानी अभ्यास प्रश्न आपके। चलिए पहला प्रश्न देखते हैं। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के गुणों की तुलना कीजिए। चलिए एक चार्ट है, इस चार्ट की सहायता से हम तुलना करते हैं। देखिए थोड़ा सा इंक्रीज कर देते हैं साइज। देखिए पहला गुण है यहाँ पे, फिर इलेक्ट्रॉन है, प्रोटॉन है और न्यूट्रॉन। तो गुण आवेश का, आवेश वाला जो गुण है उसको देखते हैं। इस पर इकाई ऋणावेश होता है, यानी इलेक्ट्रॉन पे ऋणावेश होता है, और यह एक दशमलव छः गुणे दस की घात माइनस नाइन नाइनटीन चार्ज होता है, ठीक है। उसके बाद अब आते हैं प्रोटॉन पे। इस पर इकाई धनावेश होता है, यह एक दशमलव छः गुणे दस की घात माइनस नाइनटीन चार्ज होता है इस पे कूलम। फिर न्यूट्रॉन, इस पे कोई आवेश नहीं होता, उदासीन होता है। संहित, अब संहित मतलब कितना भार होता है, ठीक है। एक इलेक्ट्रॉन की संहित यानी नौ दशमलव एक गुणे दस की घात माइनस तीन के जी होता है। प्रोटॉन की संहित हाइड्रोजन के एक परमाणु के बराबर होती है।
इसकी संहित प्रोटॉन की संहित के लगभग समान होती है, यानी प्रोटॉन बराबर होता है हाइड्रोजन के और हाइड्रोजन और यही जो न्यूट्रॉन होता है वो प्रोटॉन के लगभग बराबर होता है। परमाणु में स्थिति, ये नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, ये नाभिक के अंदर स्थिर रहता है और स्थित रहता है, ये नाभिक के अंदर स्थित रहता है। यानी प्रोटॉन और न्यूट्रॉन क्या होता है, नाभिक में होते हैं और इलेक्ट्रॉन उस नाभिक के चारों ओर राउंड राउंड चक्कर काटता रहता है। ठीक है, तो ये इसके गुण होते हैं। चलिए अगला देखते हैं। देखिए, जे जे टॉमसन के परमाणु मॉडल की सीमाएं, इसका उत्तर देखते हैं। जे जे टॉमसन के परमाणु को एक गोले के रूप में प्रतिपादित किया जिसमें प्रोटॉन की उपस्थिति के कारण धनात्मक आवेश होता है और इलेक्ट्रॉन इसके अंदर धंसे होते हैं। टॉमसन के पास इस प्रायोगिक रूप, इसे प्रायोगिक रूप में सिद्ध करने का कोई प्रमाण नहीं था, यानी कोई प्रमाण नहीं था कि इन्होंने, क्योंकि कोई प्रयोग तो किया नहीं था, इनका एक हाइपोथेटिकल यानी इनका एक सोच था, एक विचार था ये, तो प्रमाण नहीं था। और इस मॉडल द्वारा दूसरे वैज्ञानिक, वैज्ञानिकों द्वारा किए गए प्रयोग के परि-, परिणामों को भी नहीं समझाया जा सका, यानी बहुत लोगों ने प्रयोग भी किया बट वो इसको समझा नहीं पाए, उसको प्रूफ नहीं कर पाए। ठीक है, तो यही कमियां थी। अगला देखते हैं, रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल की सीमाएं हैं। चलिए इसका देखते हैं उत्तर। रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल की कमियां। रदरफोर्ड ने प्रस्तावित किया कि इलेक्ट्रॉन धनावेशित नाभिक के चारों ओर घूमते हैं या चक्कर लगाते हैं। ठीक है, इन्होंने ये बताया था। तो अब उसमें दिक्कत क्या थी कि ये नाभिक है, अब नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहा है, लगा रहा है, ठीक है, लगा रहा है, तो क्या होगा, ये लगाते लगाते एक समय ऐसा आएगा कि ये बाहर की तरफ भाग जाएगा। ठीक है, तो ये स्थिर नहीं रह पाएगा क्योंकि इलेक्ट्रॉन अंदर आएगा और बाहर निकल जाएगा, तो इससे परमाणु जो है वो हमेशा स्थिर नहीं रहेगा। और जबकि हमने ये पढ़ा है कि मतलब ये प्रयोग से भी सिद्ध हुआ है कि जो परमाणु है वो एक स्थिर चीज़ है। ठीक है, परमाणु हमेशा स्थिर होता है, लेकिन जो मॉडल इन्होंने बताया था इसके हिसाब से ये अस्थिर हो जाता। ठीक है, देखिए, चक्कर लगाता इलेक्ट्रॉन नाभिक में प्रवेश करता हुआ, अतः नाभिक व घूमने वाले इलेक्ट्रॉन के मध्य आकर्षण बल इलेक्ट्रॉनों की अपकेंद्रीय बल से संतुलित हो जाता, परंतु जब आवेशित वस्तु जब आवेशित वस्तु वृत्ताकार पथ पर घूमती है तो वह विकिरण उत्सर्जित करती है, जिससे ऊर्जा में हानि होती है। इसके फलस्वरूप इलेक्ट्रॉनों को नाभिक में गिर जाना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो परमाणु अस्थिर हो जाएगा, यानी अब इलेक्ट्रॉन घूमते घूमते इतना नज़दीक आ जाएगा कि वो नाभिक में ही यानी न्यूक्लियस में ही गिर जाएगा। परंतु परमाणु अस्थाई होता है। अब उस इलेक्ट्रॉन जब उसमें गिरेगा तो उससे क्या परमाणु अस्थिर होगा, लेकिन हम ये जानते हैं कि परमाणु अस्थाई होता है। इन सब तथ्यों की रदरफोर्ड व्याख्या ना कर सके, परमाणु की स्थिरता के कारण व्याख्या भी नहीं कर सका। ठीक है, तो यही कारण, जो कारण था, यही कमियां थी उनके इस मॉडल में, क्योंकि ये बात वो समझा नहीं पाए। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। बोर के परमाणु मॉडल की व्याख्या कीजिए। अब यहाँ हम नील्स बोर जी ने जो अपना मॉडल दिया था, एटॉमिक मॉडल, उसके बारे में बात करेंगे। देखिए अब इन्होंने जो मॉडल दिया था उसके बारे में देखेंगे, कुछ पॉइंट्स हैं उसको देखते हैं। तो इसका उत्तर देखिए, इलेक्ट्रॉन परमाणु के नाभिक के चारों ओर निश्चित कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं, जिन्हें कक्ष कहते हैं या सेल कहते हैं। दूसरा, एक इलेक्ट्रॉन जब किसी कक्ष में चक्कर लगाता है तो वह उसमें निश्चित ऊर्जा होती है और ऊर्जा का विकिरण नहीं होता। ठीक है, अब ये जो कमियां थीं पहले के मॉडल में, उसको नील्स बोर ने दूर की थी। चलिए, यानी उस पे इन्होंने अपने विचार दिए थे कि इसको हम, उस विचार को हम कैसे काट सकते हैं। अगला देखते हैं, प्रत्येक कक्षा की अपनी निश्चित ऊर्जा होती है, इसलिए उन्हें ऊर्जा स्तर कहा जाता है। जैसे अब यहाँ चित्र में हम देखेंगे तो यहाँ हम ये पाते हैं कि देखिए ये जो सेल है हमारा, एन वाला सेल है, अंदर से आते हैं, ये तो सबसे बाहरी वाला, चलिए अंदर वाला के सेल होता है सबसे पास में, तो इसकी जो ऊर्जा होती है वो वन होती है। एल के लिए ऊर्जा कितनी होगी, दो, एम के लिए ऊर्जा होगी तीन और एन के लिए ऊर्जा यही हो जाएगी चार। इसीलिए हम के के लिए जो एन की वैल्यू होती है वो वन लिखते हैं, एल के लिए वैल्यू हम लिखते हैं, एल के लिए एन की वैल्यू कितनी हो जाती है दो, ऐसे ही एम के लिए तीन और एन के लिए चार। ठीक है, ये ऊर्जा का स्तर होता है। चलिए अगला देख, आगे देखते हैं। इन ऊर्जा स्तरों को के एल एम एन द्वारा एक दो तीन चार द्वारा प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, जो मैंने अभी आपको ऊपर बताया। तो ये था नील्स बोर द्वारा दिया गया परमाणु मॉडल। अब आते हैं अगले प्रश्न पे।
देखिए, इस अध्याय में दिए गए सभी परमाणु मॉडलों की तुलना कीजिए। अब जितने भी मॉडल हमने इस लेसन में पढ़े, इस पाठ में पढ़े हैं, उन सबको आपस में कंपेयर करेंगे। चलिए इसका उत्तर देखते हैं। यहाँ पे एक चार्ट है, इस चार्ट को देखेंगे और कंपैरिजन करेंगे। देखिए, टॉमसन मॉडल है, रदरफोर्ड मॉडल है और यहाँ पे बोर मॉडल यानी नील्स बोर मॉडल। देखिए, इस मॉडल के अनुसार धनात्मक आवेश कण गोले के बाह्य तल पर होते हैं, ऋणात्मक आवेश इलेक्ट्रॉन धनावेशित गोले में धंसे होते हैं। यानी ये तरबूज वाला मॉडल दिया था किसने, टॉमसन जी ने, ठीक है, जिसमें तरबूज जैसा होता है और उसमें जो तरबूज के बीज होते हैं काले काले, उस तरह से इलेक्ट्रॉन धंसे होते हैं। अगला इसी में देखेंगे, इस मॉडल में, इस मॉडल से हमें इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा के विषय में ज्ञान नहीं होता। इसमें इलेक्ट्रॉनों के वितरण विषय में कोई जानकारी प्राप्त नहीं होती, ठीक है। अब आते हैं रदरफोर्ड मॉडल पे। रदरफोर्ड मॉडल के अनुसार धनावेशित कण छोटे से केंद्रीय भाग में स्थित होते हैं जिन्हें नाभिक कहते हैं। यानी जो धनावेशित कण है वो कहाँ होते हैं, सेंटर में होते हैं। इलेक्ट्रॉन ऋणावेशित कण है, नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाता है। ये भी इन्होंने बताया कि जो इलेक्ट्रॉन है वो ऋणावेशित होता है और नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाता है। इसी में अगला देखेंगे, रदरफोर्ड मॉडल में इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा के विषय में ज्ञान नहीं होता, यानी इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा के बारे में कुछ नहीं बताया जाता इसमें। इसमें भी वितरण के विषय में जानकारी प्राप्त नहीं होती, यानी इलेक्ट्रॉनों का वितरण कैसा होता है इसके बारे में कोई जानकारी नहीं। वहीं जब नील्स बोर के मॉडल में आते हैं तो बोर के मॉडल के आधार पर भी धनावे धन धनावेश जो होता है वो केंद्र में स्थित होता है जिसे नाभिक कहते हैं। इलेक्ट्रॉन नाभिक के बाहर अपने निश्चित वृत्तीय कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं। इन्होंने ये बताया कि जो इलेक्ट्रॉन है वो नाभिक के चारों ओर एक गोल गोल चक्कर में आ, मतलब एक वृत्तीय पथ में चक्कर लगाता है। इस मॉडल के अनुसार इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा और उनके चक्कर लगाने वाले कक्षों के अनुसार निश्चित होती है। इलेक्ट्रॉन कक्षों में निश्चित संख्या में चक्कर लगाते हैं और प्रत्येक कक्ष की ऊर्जा निश्चित होती है। जैसे के के लिए ऊर्जा स्तर है वन, फिर एल के लिए ऊर्जा स्तर है हमारा दो, एम के लिए ऊर्जा स्तर है तीन और एन के लिए ऊर्जा स्तर है चार, ठीक है। और सभी में के में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, एम में कितने होंगे, एल में कितने होंगे, ये निश्चित संख्या है जिसको हम कैलकुलेट करते हैं फार्मूले से, जो फार्मूला है टू इंटू एन की पावर टू, ठीक है। इस फार्मूले से हम कैलकुलेट करते हैं किस सेल में, किस कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन रहेंगे। और एन हमारा क्या है, ऊर्जा का स्तर, जो मैंने एक दो तीन चार अभी बताया। किसी भी सेल के लिए ऊर्जा का स्तर एन से दर्शित होगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं।
अगला प्रश्न, पहले 18 तत्वों के भिन्न कक्षों में इलेक्ट्रॉन वितरण के नियम लिखिए। तो अब इलेक्ट्रॉनों का वितरण कैसा होता है, इसके नियम बताने हैं हमें। चलिए इसका उत्तर देखते हैं। देखिए, किसी भी कक्ष में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या एक सूत्र टू एन स्क्वायर द्वारा ज्ञात की जाती है, जहां एन कक्ष की संख्या या ऊर्जा स्तर है। अब इसमें पहले कक्ष की बात करें अगर हम, तो यहाँ पे पहले कक्ष में के होता है, यानी पहले कक्ष को हम के से दर्शित करते हैं। ऊर्जा का स्तर एक होता है यहाँ पे, तो इस फार्मूले से दो आ जाएगा। टू इंटू ऊर्जा का स्तर एक है, एक का स्क्वायर एक ही होता है, तो ये दो आ जाएगा। एल के लिए यही वैल्यू आठ होगी, एम के लिए अट्ठारह होगी और एन के लिए बत्तीस। यानी के में सिर्फ दो, ज़्यादा से ज़्यादा दो इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं, कम की बात नहीं हो रही, ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन। एल में मैक्सिमम आठ इलेक्ट्रॉन, एम में मैक्सिमम अट्ठारह और एन में मैक्सिमम बत्तीस इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं। कम हो सकता है लेकिन बत्तीस से ज़्यादा या अट्ठारह से ज़्यादा या आठ से ज़्यादा या दो से ज़्यादा नहीं रह सकते। अगला पॉइंट देखते हैं, बाह्यतम कोश में अधिकतम आठ इलेक्ट्रॉन रखे जा सकते हैं। पहले कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की संख्या पूर्ण होने पर शेष इलेक्ट्रॉन दूसरी कक्षा में जा सकते हैं, अर्थात कक्ष क्रमानुसार ही भरे जाएंगे। यानी पहले के वाला कक्ष भरेगा, जब वो पूरा फिल हो जाएगा, पूरे दो इलेक्ट्रॉन उसमें आ जाएंगे, उसके बाद भी इलेक्ट्रॉन बचा हुआ है उस परमाणु में, तब वो किसके अंदर जाएगा, एल वाले के अंदर जाएगा। जब एल वाले इलेक्ट्रॉन भर जाएगा, यानी आठ इलेक्ट्रॉन उसके भर जाएंगे, उसके बाद भी इलेक्ट्रॉन बचा होगा, तब वो जाएगा एम वाली कक्षा के अंदर। ठीक है, तो इस तरह से इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं। तो ये नियम थे। अब अगले प्रश्न पे आते हैं। सिलिकॉन ऑक्सीजन का उदाहरण लेते हुए संयोजकता की परिभाषा दीजिए। चलिए इसका उत्तर देखते हैं। किसी तत्व की संयोग किसी तत्व की संयोग करने की क्षमता को उसकी संयोजकता कहते हैं। यह उस परमाणु के बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या से ज्ञात की जाती है। संयोजकता का सीधा सा मतलब जानिए, आपके दो हाथ हैं तो आप को अगर किसी से हाथ के द्वारा जुड़ना हो तो आप मैक्सिमम दो लोगों से ही हाथ मिला के जुड़ सकते हैं। हाथ के द्वारा आप दो ही लोग से मैक्सिमम जुड़ सकते हैं। ठीक है, तो यही कह रहा है कि कोई भी परमाणु कितने हाथ मिला के किसी दूसरे परमाणु से जुड़ पाता है, वही उसकी संयोजकता है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। अगला नहीं, इसी में और देखते हैं। देखिए, यदि बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या चार या उससे कम हो तो संयोजकता बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या के बराबर होती है। जैसे सिलिकॉन, एसआई का परमाणु संख्या है चौदह, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो, आठ और चार ये बनेगा, यानी आठ, दो, दस, चार, चौदह, ठीक है। अब सिलिकॉन की संयोजकता चार होगी। मैंने क्या बताया था अभी आपको कि किसी भी परमाणु में अगर आखिरी कोष में, आखिरी सेल में एक, दो, तीन, चार इनमें से कोई संख्या का इलेक्ट्रॉन है तो उसकी परमाणु संख्या उतनी ही होगी, वही हो जाएगी, संजो, उसकी संयोजकता वही हो जाएगी। तो सिलिकॉन के आखिरी सेल में चार इलेक्ट्रॉन है तो इसकी संयोजकता चार हो जाएगी। लेकिन अगर यदि बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या चार से अधिक हो तो संयोजकता आठ माइनस बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉन की संख्या के बराबर होगी। तो उदाहरण के लिए ऑक्सीजन का परमाणु संख्या आठ है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनाएंगे तो दो और छः यानी छः दो आठ ये बनेगा। अब बाह्य कोश में छः इलेक्ट्रॉन है यानी चार से अधिक है, तो क्या करेंगे, आठ माइनस छः करेंगे, जो आएगा वही ऑक्सीजन की संयोजकता होगी। अब देखिए ऑक्सीजन के कितने हाथ हो गए, संयोजकता का मतलब दो, ऑक्सीजन के कितने हाथ हो गए दो, यानी ये जो ऑक्सीजन है ये कम से कम दो लोगों से तो जुड़ ही सकता है। तो एक हाइड्रोजन से इधर जुड़ गया, एक हाइड्रोजन से इधर जुड़ गया और हमारा बन गया एच टू ओ, ठीक है। इसी तरह से ऑक्सीजन जुड़ता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए कि परमाणु संख्या, द्रव्यमान संख्या, समस्थानिक और समभारिक, समस्थानिकों के कोई दो उपयोग लिखिए। यानी इन सब के बारे में बताना है हमको, परमाणु संख्या, द्रव्यमान संख्या, समस्थानिक और समभारिक। चलिए उत्तर देखते हैं इसका। परमाणु संख्या, परमाणु के नाभिक में पाए जाने वाले धनावेशित कण यानी प्रोटॉन की संख्या को परमाणु संख्या कहते हैं। इसे हम जेड द्वारा प्रदर्शित करते हैं। उदाहरण के लिए कार्बन की परमाणु संख्या छः है क्योंकि इसके नाभिक में छः प्रोटॉन पाए जाते हैं। ऑक्सीजन की परमाणु संख्या आठ है क्योंकि इसके नाभिक में जो प्रोटॉनों की संख्या है वो है आठ। अब आते हैं द्रव्यमान संख्या पे। परमाणु के नाभिक में पाए जाने वाले प्रोटॉन व न्यूट्रॉन की कुल संख्या को द्रव्यमान संख्या कहते हैं, यानी द्रव्यमान संख्या बराबर होगा प्रोटॉन संख्या प्लस न्यूट्रॉन की संख्या। उदाहरण देखेंगे इसका। ऑक्सीजन का द्रव्यमान सोलह है क्योंकि ऑक्सीजन परमाणु के नाभिक में आठ प्रोटॉन और आठ न्यूट्रॉन होते हैं, तो द्रव्यमान संख्या बराबर आठ प्लस आठ, आठ प्रोटॉन प्लस आठ न्यूट्रॉन बराबर सोलह यूनिफाइड मास, ठीक है। सोडियम की बात करें तो सोडियम द्रव्यमान की संख्या तेईस है क्योंकि सोडियम के नाभिक में ग्यारह प्रोटॉन व बारह न्यूट्रॉन पाए जाते हैं। तो द्रव्यमान संख्या बराबर ग्यारह प्रोटॉन प्लस बारह न्यूट्रॉन जुड़ने के बाद ये हो जाते हैं तेईस यूनिफाइड मास। ठीक है, ये हो गया द्रव्यमान संख्या। अब आते हैं समस्थानिक। हालांकि समस्थानिक आप ऊपर देख चुके हैं, लेकिन एक बार और देख लेते हैं। एक ही तत्व के वे परमाणु जिनके परमाणु संख्या समान परंतु द्रव्यमान संख्या भिन्न हो, समस्थानिक कहलाते हैं। यानी एटॉमिक नंबर सेम हो और एटॉमिक मास डिफरेंट हो तो वो समस्थानिक कहलाएंगे। उदाहरण के लिए देखिए, क्लोरीन के दो समस्थानिक, एक है हमारा क्लोरीन पैंतीस और एक है हमारा क्लोरीन सैंतीस। सैंतीस पैंतीस का मतलब द्रव्यमान की बात हो रही है, यहाँ पे सैंतीस का मतलब द्रव्यमान की बात हो रही है, क्योंकि एटॉमिक नंबर तो सेम है सत्रह सत्रह। ठीक है, तो ये कहलाएंगे क्या, समस्थानिक। हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक की बात करें तो हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक क्या हैं, प्रोटियम, ड्यूट्रियम और tritium. Hydrogen one, hydrogen two, hydrogen three. ठीक है, ये समस्थानिक हो गए किसके, हाइड्रोजन के। कार्बन के भी ऐसे कई समस्थानिक हैं, कार्बन बारह, कार्बन चौदह। ठीक है, ये कार्बन के समस्थानिक हो गए। अब आते हैं, देखते हैं समभारिक। समभारिक क्या होता है। वे तत्व जिनकी परमाणु द्रव्यमान संख्या समान हो परंतु परमाणु संख्या भिन्न भिन्न हो, समभारिक तत्व कहलाते हैं। जैसे यहाँ पे एटॉमिक नंबर डिफरेंट होने चाहिए और एटॉमिक मास सेम। तो यहाँ पे हम देखेंगे आर्गन का जो द्रव्यमान है वो चालीस है, यहाँ पे आर्गन का जो द्रव्यमान है वो चालीस है। वहीं कैल्शियम में देखेंगे तो इसका भी द्रव्यमान चालीस है, लेकिन परमाणु संख्या दोनों के भिन्न भिन्न है। ठीक है, तो इस तरह के तत्वों को हम कहेंगे, इस तरह के परमाणुओं को हम कहेंगे समभारिक। अब इसके दो उपयोग देख लेते हैं। यूरेनियम के एक समस्थानिक का उपयोग परमाणु भट्टी में ईंधन के रूप में किया जाता है। कैंसर के उपचार में कोबाल्ट के एक समस्थानिक का उपयोग किया जाता है। तो ये तो दो उपयोग हो गए। फिर पेंघा, पेंघा ये पेंघा नहीं है, घेंघा है। घेंघा रोग के उपचार में आयोडीन के समस्थानिक का उपयोग किया जाता है। ठीक है, घेंघा रोग जिसमें थायराइड ग्लैंड बड़ा हो जाता है, यानी जो गले में थायराइड ग्लैंड होता है वो बहुत बड़ा हो जाता है, तो उस रोग को, रोग को हम घेंघा रोग कहते हैं। चलिए अगला देखते हैं। Na प्लस को पूरी तरह से भरे हुए K व L कोष होते हैं, व्याख्या कीजिए। अब Na प्लस लिखा है और कह रहा है कि इसका जो K और L वाला सेल है ये पूरी तरह से भरे हुए हैं, इलेक्ट्रॉन कंप्लीट है इसके। चलिए इसके बारे में कुछ चर्चा करते हैं। उत्तर देखिए इसका। सोडियम का परमाणु संख्या होता है ग्यारह, ठीक है। इसका अब Na प्लस है तो प्लस का मतलब देखिए क्या होता है, यहाँ पे प्लस ग्यारह प्रोटॉन है और इसके चारों तरफ सर्कल काट रहे हैं कितना, माइनस ग्यारह इलेक्ट्रॉन, ठीक है। अब अगर हम यहाँ से, अब दोनों इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या बराबर है इसीलिए ये उदासीन है, लेकिन अगर हमको Na प्लस करना है, Na प्लस का मतलब हमको इलेक्ट्रॉनों की संख्या घटानी पड़ेगी। तो अगर हम यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन निकाल दें और ये निकालने पे हो जाएगा दस इलेक्ट्रॉन, ठीक है, जैसे ही एक इलेक्ट्रॉन निकलेगा तो ये बन गया दस। अब माइनस दस है यानी दस इलेक्ट्रॉन है, लेकिन प्रोटॉनों की संख्या कितनी है, ग्यारह। कितनी ज़्यादा है, प्रोटॉन की संख्या एक नंबर से ज़्यादा है, ठीक है, एक नंबर से ज़्यादा है। तो इसलिए यहाँ पे जो संख्या है, जो एन सोडियम है उसके ऊपर प्लस लगाया गया, क्योंकि यहाँ पे जो प्लस चार्ज है वो अधिक हो गया, ठीक है। तो वही चीज़ देखिए, अब उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या जब इसमें पता करेंगे Na प्लस में, तो 11 माइनस एक करेंगे, टोटल इलेक्ट्रॉनों की संख्या आ जाएगी दस। अब जब इलेक्ट्रॉन दस ही मौजूद हैं तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भी इसी के हिसाब से बनेगा, दस ही इलेक्ट्रॉन के हिसाब से। तो इसका जब इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनाएंगे तो के वाले सेल में मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन रहते हैं तो दो लिख दिए, एल वाले सेल में मैक्सिमम आठ इलेक्ट्रॉन रहते हैं तो आठ लिख दिए। अब दो और आठ को जोड़ेंगे तो दस इलेक्ट्रॉन पूरे हो गए, तो दस बराबर दस हो गया, यानी अब कोई इलेक्ट्रॉन ही नहीं बचा। तो बाह्य कोश में इसके आठ इलेक्ट्रॉन आ गए, यानी पूरे इलेक्ट्रॉन हो गए, यानी इसके जो एल और के वाले कोश हैं, सेल हैं, दोनों पूरी तरह से भरे। तो इस तरह से हम इसको समझा सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। ब्रोमीन परमाणु दो समस्थानिकों बी आर सेवेंटी नाइन तथा बी आर एट्टी वन के रूप में है, तो ब्रोमीन परमाणु के औसत परमाणु द्रव्यमान की गणना कीजिए। चलिए इसका इसको सॉल्व करते हैं। देखिए यहाँ पे दिया क्या क्या है हमको, देखिए एक तो ब्रोमीन दिया है हमको सेवेंटी नाइन का, ठीक, तो सेवेंटी नाइन इंटू कितना प्रतिशत है, इतना प्रतिशत है बटे सौ, ठीक है। फिर प्लस करेंगे, दूसरा ब्रोमीन दिया है एट्टी वन का, ये देखिए इसका मास एट्टी वन दिया है, कितने प्रतिशत का, पचास परसेंट का। तो पचास परसेंट को हम प्रतिशत जैसे लिखा है पचास परसेंट, तो परसेंट जो होता है उस वो बराबर होता है एक बटा सौ के, तो परसेंट को हटा के हम एक बटा सौ लिख दिए हैं, ठीक है। अब इसको हम जब हल करेंगे तो हमारा अस्सी दशमलव जीरो छः छः आएगा, जिसको हम लगभग मानेंगे अस्सी यूनिफाइड मास, ठीक है। तो ये इसका एवरेज औसत परमाणु द्रव्यमान हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। एक तत्व X का परमाणु द्रव्यमान सोलह दशमलव दो यू है, तो इसके किसी एक नमूने में समस्थानिक एक्स सोलह और एक्स एटीन का प्रतिशत क्या होगा, हमको यहाँ पे प्रतिशत निकालना है। देखिए X का परमाणु द्रव्यमान दिया है, एक्स सोलह का प्रतिशत मानते हैं एक्स परसेंट है, स्मॉल एक्स परसेंट, तो यहाँ पे प्रतिशत मात्रा x minus sorry hundred minus x percent हो जाएगा, ठीक है। तो फिर यहाँ पे हम क्या करेंगे, सोलह दशमलव दो बराबर हो जाएगा हमारा सोलह गुणे एक्स बटे हंड्रेड और फिर अट्ठारह गुणे हंड्रेड माइनस एक्स बटे हंड्रेड, ठीक है। इसको हल करेंगे तो हमारा एक्स बराबर आ जाएगा नाइन्टी परसेंट, ठीक है। अब इसको कैलकुलेशन तो आप कर ही सकते हैं एटलीस्ट, क्यों इसमें क्या करना है, पक्षांतर विधि लगानी है और एक्स की वैल्यू निकालनी है, तो हल करके आप इतना निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये आएगा नाइन्टी परसेंट, ठीक है। चलिए अब जो नाइन्टी परसेंट आया है भाई, नाइन्टी परसेंट एक्स सोलह के लिए आ गया तो ये तो पूरा हो गया, लेकिन जो हंड्रेड माइनस एक्स परसेंट हमने किया था उसको भी निकालना है, तो एक्स की वैल्यू जब नाइन्टी परसेंट है और एक्स की वैल्यू नाइन्टी है तो यहाँ पे एक्स एटीन का भी निकालना है, तो हंड्रेड माइनस नाइन्टी करेंगे तो ये आ जाएगा कितना, टेन परसेंट, ठीक है। तो ये प्रतिशत दोनों का आ गया, एक्स सोलह का नाइन्टी परसेंट और एक्स एटीन का टेन परसेंट हिस्सेदारी है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यदि तत्व Z बराबर तीन हो तो उस तत्व की संयोजकता क्या होगी, उस तत्व का नाम भी लिखिए। अब Z बराबर तीन है, Z बराबर तीन का मतलब प्रोटॉनों की संख्या कितनी है, तीन। अब किसी प्रोटॉन की संख्या, किसी परमाणु में प्रोटॉनों की संख्या अगर तीन है तो आप काउंट कर लीजिए, हाइड्रोजन पहला होता है, हीलियम दूसरा होता है और लिथियम तीसरा होता है, यानी ये कौन सा तत्व है, एल आई, लिथियम। इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा, दो और एक, ठीक है। संयोजकता कितनी होगी, एक, तत्व का नाम होगा लिथियम, ठीक है। आगे देखते हैं, दो परमाणु स्पीशीज के केंद्रकों का संगठन नीचे दिया गया है। प्रोटॉन छः एक्स छः वाई, न्यूट्रॉन छः एक्स आठ वाई। एक्स और वाई का द्रव्यमान संख्या ज्ञात कीजिए, इन दोनों स्पीशीज में क्या संबंध है, द्रव्यमान संख्या और इनमें क्या संबंध है ये बताना है। देखते हैं, एक्स का द्रव्यमान संख्या प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन तो छः प्लस छः बारह यू हो जाएगा। वाई का द्रव्यमान निकालेंगे तो प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन छः प्लस आठ चौदह यू हो जाएगा। एक्स और वाई में प्रोटॉनों की संख्या समान है। अब देखिए यहाँ पे जो प्रोटॉन है इसका भी छः है, इसका भी छः, तो प्रोटॉन की संख्या जब समान है और यहाँ पे देखेंगे न्यूट्रॉन की संख्या अलग है, ठीक है, प्रोटॉन की संख्या समान है तो प्रोटॉन की संख्या समान होने का मतलब कि ये दोनों एक ही जगह पे पाए, एक ही पीरियाडिक टेबल में एक ही खाने में रखे हुए तत्व हैं, ठीक है। जो हमारा पीरियाडिक टेबल होता है आवर, आवर्त सारणी, उसके एक ही खाने में ये तत्व पाए जाएंगे क्योंकि प्रोटॉन संख्या एक है, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे क्या है, द्रव्यमान संख्या भिन्न है, तो इस तरह के तत्व को हम क्या कहते हैं, द्रव्यमान संख्या देखिए इसका बारह है, इसका चौदह है, तो इस तरह के तत्व को हम क्या कहेंगे, समस्थानिक। तो इनमें क्या संबंध है, ये समस्थानिक तत्व हैं, सॉरी परमाणु हैं। क्या है, समस्थानिक परमाणु हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, निम्नलिखित कथनों में से सही पर ट्रू और गलत पे एफ लिखिए, यानी सही पर टी लिखना है और गलत पे एफ लिखना है। चलिए पहला देखते हैं, जे जे टॉमसन ने यह प्रस्तावित किया था कि परमाणु के केंद्रक में केवल न्यूक्लियस होता है। गलत, इन्होंने नहीं बताया था, ये एफ होगा यहाँ पे। एक इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन मिलकर न्यूट्रॉन का निर्माण करते हैं, इसलिए यह धनावेशित होता है, ये भी गलत है, फॉल्स स्टेटमेंट है, ऐसा कुछ नहीं होता। अगला देखते हैं, देखिए इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान प्रोटॉन के लगभग एक बटा दो हज़ार गुना होता है, ये एकदम ट्रू है, सही है। अगला देखते हैं, आयोडीन के समस्थानिक का इस्तेमाल टिंचर आयोडीन बनाने में होता है, इसका उपयोग दवा के रूप में होता है, ये भी एकदम सही है, सत्य है, कथन है, ये भी ट्रू है, ठीक है। तो ये दोनों ऊपर के दोनों गलत हैं, नीचे के दोनों सही है। अगला देखते हैं, अब देखिए इसमें क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, एट्टीन में सही और गलत का निशान लगाना है। चलिए इसको देखते हैं। रदरफोर्ड का अल्फा कण प्रकीर्णन प्रयोग किसकी खोज के लिए उत्तरदायी था? तो ये परमाणु केंद्रक खोज के लिए उत्तरदायी था। रदरफोर्ड ने जो अल्फा कण प्रकीर्णन किया था, यानी सोने की पतली सी पन्नी पे जो अल्फा किरणों की बम्बार्डिंग कहते हैं उसको किए थे, उससे हमें क्या पता चला था, परमाणु केंद्रक के बारे में पता चला था, ठीक है। अगला देखते हैं सोलहवां, एक तत्व के समस्थानिक में होते हैं। अब एक तत्व का समस्थानिक है तो मतलब समान स्थान, यानी पीरियाडिक टेबल में एक ही खाने में रखा है, एक ही खाने में तभी रखा जाएगा जब उसका परमाणु संख्या समान होगा, यानी एटॉमिक नंबर सेम होगा। एटॉमिक नंबर सेम तभी होगा जब उसके परमाणु संख्या सेम होंगे। तो समस्थानिक है तो इसमें क्या होगा, परमाणु संख्या से तो कोई रिलेशन है नहीं यहाँ पे, क्योंकि कोई ऐसा ऑप्शन ही नहीं दिया हो जो हमारा परमाणु संख्या समान बता रहा हो। लेकिन एक ऑप्शन है न्यूट्रॉन की अलग-अलग संख्या, क्योंकि परमाणु संख्या समान है तो उस तत्व का यानी उनके समस्थानिकों का क्या होगा, न्यूट्रॉन की संख्या अलग होगी, क्योंकि प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन जुड़ने के बाद ही द्रव्यमान बनाएंगे और द्रव्यमान भिन्न होना चाहिए समस्थानिक में, ठीक है। तो यहाँ पे न्यूट्रॉन की संख्या दर्शित हो जाएगी, पता चल जाएगा, अलग-अलग हो जाएगा, ठीक है। अगला देखते हैं, C L minus, C L minus ion में संयोजकता इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है। अब सी एल माइनस है तो जाहिर सी बात है आठ होगी, ठीक है, ठीक, इसकी संयोजकता इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होगी? आठ। अगला देखते हैं, सोडियम का सही इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निम्न में से कौन सा है? सोडियम का एटॉमिक नंबर होता है ग्यारह, तो ग्यारह में से दो पहले वाले कोष में आ गए तो बचा कितना? नौ। नौ में से आठ एम वाले कोष, के एल, एल वाले कोष में आ गए तो बचा कितना? नौ में से एक गया तो एक बचा और ये एक लिख दिया हमने, यानी अब आठ दो दस और एक जुड़ के ग्यारह, तो ये वाला इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हमारा सही है। अगला देखते हैं उन्नीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित सारणी को पूरा कीजिए। अब यहाँ पे एक सारणी दिया है, इसको पूरा करना था, हालांकि ये सारणी है, देख लीजिए, ठीक है। एक झलक इस सारणी को देखते हैं। परमाणु संख्या यहाँ पे दिया हुआ है, द्रव्यमान संख्या, न्यूट्रॉनों की संख्या, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और परमाणु स्पीशीज। तो परमाणु संख्या, ये सारी चीज़ें दी हैं, इन सबको हमको फिल करना है। चलिए इसका उत्तर देख लीजिए, सीधा ये फिल करके रखा हुआ है। नौ है, द्रव्यमान संख्या उन्नीस है, न्यूट्रॉनों की संख्या दस, प्रोटॉन नौ, इलेक्ट्रॉन की संख्या नौ। क्या होगा, कौन सा तत्व है? फ्लोरीन है। ऐसे ही ये सल्फर है, मैग्नीशियम है, ड्यूटेरियम है और लास्ट वाला क्या है हमारा? हाइड्रोजन, ठीक है, हाइड्रोजन प्लस है, ठीक है। तो इस तरह से ये सारणी भरी हुई है, तो इसको आप देख के समझ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। एक प्रोटॉन की संख्या, न्यूट्रॉन की संख्या, इलेक्ट्रॉन की संख्या जैसे जैसे दिया होगा आप जान जाएंगे इसको, ठीक है। तो आगे देखते हैं। चलिए, तो ये अध्याय के जितने भी प्रश्न थे ये सारे समाप्त हो गए हैं। कहीं भी कोई चीज़ नहीं समझ में आई हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं बेहिचक। मैं आपकी जो क्वेरी है, जो दिक्कत है, जो प्रॉब्लम होगी उसको सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।